नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका pathfinder study point में। इन्वायरमेंट और स्टडी ecology के जो हम लोग सीरीज पढ़ रहे थे उसमें ये तीसरा लेक्चर है, जिसमें हम लोगों ने पहले पॉल्यूशन को कवर किया, उसके बाद जो है इन्वायरमेंट के कौन से इंपॉर्टेंट डेज होते हैं, कौन से प्राइजेज होते हैं। तो अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो उसको आप देख सकते हैं। और इन्वायरमेंट की पूरी प्लेलिस्ट है जिसमें और भी उपयोगी वीडियोज़ आपके लिए उपलब्ध हैं। आप चाहें तो उस प्ले, प्ले, प्लेलिस्ट में जाकर वीडियोज़ को देख सकते हैं। तो आज जो है हम लोग पढ़ेंगे पर्यावरण संबंधी संगठन। तो विभिन्न पर्यावरण संबंधी संगठन है नेशनल इंटरनेशनल लेवल के, जिनसे जो है प्रायः क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं I U C N की। I U C N का फुल फॉर्म क्या है? International Union for the Conservation of Nature. इसकी स्थापना जो है पाँच अक्टूबर उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई थी। इसका जो मुख्यालय है वो मॉर्गस नामक प्लेस है स्विट्जरलैंड में। और ये संस्था जो है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ यानी वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड के साथ समन्वय स्थापित करके, कोऑपरेट करके प्रकृति संरक्षण को बढ़ावा देती है, यानी इसका उद्देश्य हो गया। यह संस्था उन्नीस सौ तिरसठ से विलुप्त प्राय, असुरक्षित, दुर्लभ जीवों और पादपों से संबंधित red data book जारी करती। कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि red data book किसके द्वारा जारी किया जाता है, तो आपका आंसर क्या है? I U C N द्वारा जो है red data book जारी किया जाता है। क्रांतिक संकटापन्न जीव यानी क्रिटिकली इंडेंजर्ड जीवों के लिए जो है उनको पिंक पेज यानी गुलाबी पेज पर red data book में दर्शाया जाता है। और जैसे ही इनकी संख्या पर्याप्त हो जाती है इन्हें हरे पेज पर यानी ग्रीन पेज पर ट्रांसफर कर दिया जाता है। अगला संस्था की हम बात करें जो इंटरनेशनल संस्था है, विश्व वन्यजीव कोष यानी वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुई थी और इसकी स्थापना I U C N के सहायक संगठन के रूप में की गई थी। इसका मुख्यालय ग्लैंड नामक स्थान है स्विट्जरलैंड में जहां पर है। और इसका प्रतीक क्या है? ज्वाइंट पांडा जो है इसका सिंबल है। यह संगठन वन्य जीवों की देखभाल पर नजर रखता है। फिर अगला संगठन जो है पर्यावरण से जुड़ा है U N E P, United Nations Environmental Programme. इसकी स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। इसका मुख्यालय नैरोबी कीनिया में है और इसके द्वारा एक पुरस्कार दिया जाता है जिसका नाम है ग्लोबल फाइव हंड्रेड, जो पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में व्यक्तियों या संस्थाओं को दिया जाता है। W C E D, World Commission on Environmental and Development, ये भी एक संस्था है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। I P C C, Intergovernmental Panel on Climate Change, इसका फुल फॉर्म है। हिंदी में अगर कहें तो जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी कार्यदल। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई थी। डब्ल्यू एम ओ यानी विश्व मौसम विज्ञान संगठन तथा U N F triple C यानी यूनाइटेड नेशंस Framework convention on climate changes के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी, यानी इसकी स्थापना में डब्ल्यू एम ओ और U N F triple C का सहयोग था। अगली संस्था है SIWAN, South Asia Wildlife Enforcement Network. इसमें आठ एशियाई देश इसके सदस्य देश हैं, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, भूटान और श्रीलंका। प्रारंभ में इसका प्रारंभ जो हुआ था भूटान से हुआ था, उसका पहला सम्मेलन जो है भूटान में ही हुआ था दो हज़ार ग्यारह में, और इसका मुख्यालय अगर बात करें तो काठमांडू यानी नेपाल की राजधानी में है। अब और कुछ जो है विश्व स्तरीय यानी ग्लोबल संस्थाएं हैं पर्यावरण से जुड़ी, तो उनका सीधे सीधे हम मुख्यालय और स्थापना वर्ष देख लेते हैं, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते रहते हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल ये लंदन में है, उन्नीस सौ इकसठ में इसकी स्थापना हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? लंदन है। फ्रेंड्स ऑफ अर्थ और ग्रीन पीस ये संस्थाएं दोनों एम्स्टर्डम में हैं और उन्नीस सौ इकहत्तर में इन दोनों की स्थापना हुई थी। ह्यूमन राइट वॉच ये एक संस्था है इंटरनेशनल जो न्यूयॉर्क में इसका मुख्यालय है, उन्नीस सौ अठहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। माइनॉरिटी राइट्स ग्रुप लंदन में है, उन्नीस सौ पैंसठ में इसकी स्थापना हुई थी। रेड क्रॉस पहले भी इसके बारे में बता चुका हूं मैं, इसका मुख्यालय जिनेवा में है, नाइनटीन सिक्सटी फोर में इसकी स्थापना हुई थी। World commission conservation monitoring centre जिसका मुख्यालय कैम्ब्रिज में है, नाइनटीन एटी थ्री में इसकी स्थापना हुई थी। World wildlife fund for nature W W F जिसका मुख्यालय ग्लैंड यानी स्विट्जरलैंड में है और इसकी स्थापना नाइनटीन सिक्सटी टू में हुई थी। अब हम बात करते हैं कुछ जो है प्रसिद्ध पर्यावरणीय सम्मेलन जिनसे जो है कई बार क्वेश्चन आते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं जेनेवा प्रोटोकॉल की, जो नाइनटीन ट्वेंटी फाइव में जो है ये प्रोटोकॉल हुआ था। रासायनिक एवं जैविक हथियारों पर निषेध के लिए ये एक समझौता हुआ था जो दस अप्रैल उन्नीस सौ बहत्तर को हुआ था और उन्नीस सौ पचहत्तर में ये प्रभावी हुआ था। अगली बात करते हैं स्टॉकहोम समझौता जो पाँच जून उन्नीस सौ बहत्तर को क्रियान्वित हुआ था। पर्यावरण सुरक्षा एवं विश्वव्यापी स्तर पर यह पहला प्रयास था पर्यावरण सुरक्षा के लिए। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम इसी इसे प्रारंभ हुआ था और पच्चीस सूत्रीय घोषणा पत्र जारी किया गया था और पाँच जून को अंतर्राष्ट्रीय पर, पर्यावरण दिवस मनाने की घोषणा स्टॉकहोम समझौते के अंतर्गत ही हुई थी। यानी पहला अगर बात करें पर्यावरण पर्यावरण दिवस तो पाँच जून उन्नीस सौ बहत्तर को मनाया गया था। अगला सम्मेलन देखते हैं, सीटेस यानी conserve convention of international trade on endangered species, तो उन्नीस सौ तिहत्तर में ये वाशिंगटन में हुआ था और ये लागू कब हुआ? उन्नीस सौ छिहत्तर में। ये विश्व का सबसे बड़ा वन्य जीव संरक्षण समझौता है। सीटेस का जो है कॉप सेवनटीन सम्मेलन चौबीस सितंबर से पाँच अक्टूबर दो हज़ार सोलह को जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में संपन्न हुआ था। ट्रैफिक ये एक विश्वव्यापी वन्यजीव निगरानी कार्यक्रम है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वन्य जीवों के अवैध व्यापार व अतिदोहन से उत्पन्न खतरों को देखते हुए I U C N तथा डब्ल्यू डब्ल्यू एफ द्वारा इसकी स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में की गई है। सभी बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इन सब के बारे में कुछ ना कुछ पूछा जा चुका है। वियना सभा ओजोन परत संरक्षण हेतु उन्नीस सौ पचासी में ये प्रथम प्रयास था ओजोन संरक्षण का। इसमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी C F C, O D S, H C F C की कटौती का प्रस्ताव किया गया था। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल बहुत बार पूछा जा चुका है, नाइनटीन एटी सेवन में ये साइन किया गया था। ये प्रोटोकॉल ओजोन परत को क्षीण करने वाले पदार्थों के बारे में एक संधि है जिस पर हस्ताक्षर अभियान सोलह सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी से प्रारंभ हुआ था और एक जनवरी उन्नीस सौ नवासी को ये प्रभावी हुआ। तो सोलह सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी को प्रारंभ होने के कारण ही विश्व ओजोन दिवस सोलह सितंबर को मनाया जाता है। किगैली समझौता पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार सोलह को ये समझौता हुआ था। किगैली एक स्थान है रवांडा अफ्रीका में और ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जैसा ही है। इसमें एच सी एफ सी का दो हज़ार सैंतालीस तक नियमित क्रम नियमित क्रम करने का प्रस्ताव है जो एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस को प्रभावी हो गया है। भारत, इराक, ईरान, इराक, पाकिस्तान दो हज़ार अट्ठाईस से दो हज़ार सैंतालीस और तक क्या करेंगे, दो हज़ार पच्चीस के स्तर को अच्छा पचासी प्रतिशत तक एच सी एफ सी में कमी लाएंगे, इसके प्रति उन्होंने प्रतिबद्धता दी है। टोरंटो विश्व सम्मेलन नाइनटीन एटी एट उन्नीस सौ अट्ठासी में आयोजित पर्यावरण सम्मेलन में ये कहा गया था कि कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में स्वेच्छा से बीस परसेंट तक की कटौती करें, जिससे कार्बन हाउस गैसेज में या सॉरी Green House Gases में कमी आ सके। पृथ्वी सम्मेलन ये उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, बहुत फेमस है, काफ़ी क्वेश्चन इससे आ चुके हैं। तो स्टॉकहोम की बीसवीं वर्षगांठ मनाने के लिए ब्राज़ील की राजधानी रियो डी जेनेरियो में उन्नीस सौ बानवे में पर्यावरण विकास सम्मेलन, या इसको अर्थ समिट भी कहा जाता है और इसको पृथ्वी सम्मेलन प्रथम भी कहा जाता है, इसका आयोजन हुआ था। और एजेंडा इक्कीस जो टिकाऊ विकास के संबंध में था यहीं पर जारी किया गया था। रियो प्लस ट्वेंटी क्या है, the future we want इसकी जो है टैगलाइन थी। राष्ट्रीय राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण विकास सम्मेलन रियो प्लस ट्वेंटी का आयोजन रियो डी जेनेरियो में बीस से बाईस जून दो हज़ार बारह में किया गया था। क्योटो प्रोटोकॉल क्या है? यूनाइटेड नेशंस की पहल में पहल पर ग्लोबल वार्मिंग और जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए उन्नीस सौ बानवे में United Nations Framework Conservation of Climate Change, जिसका शॉर्ट फॉर्म मैंने क्या बताया था, U N F triple C अस्तित्व में आया था। ग्लोबल वार्मिंग क्या है जान लेते हैं। तो जो Green House Gases हैं उसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग होती है। तो उन गैसेज में C O two, C H four यानी methane, nitrogen dioxide, H C F C, parafluorocarbon, perfluorocarbon और सल्फर हेक्साफ्लोराइड आदि गैसें इसमें आती हैं जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार हैं। दो हज़ार दो में भारत ने क्योटो प्रोटोकॉल पे हस्ताक्षर किए थे। अब हम पर्यावरण से संबंधित प्रमुख संस्थान या केंद्र भी देख लेते हैं जल्दी जल्दी कि कौन सा कहाँ पर स्थित है, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चनों में से है। भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण ये कोलकाता में स्थित है। पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र बेंगलुरु में स्थित है। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भोपाल में स्थित है। हिमालयी पर्यावरण एवं विकास का गोली गोविंद बल्लभ पंत संस्थान कहाँ पर है? अल्मोड़ा यानी यू के में, उत्तराखंड में। इंडियन फॉरेस्ट कॉलेज ये कहाँ पर है? देहरादून में है। भारतीय वन सर्वेक्षण यानी इंडियन फॉरेस्ट सर्वे ये जो है देहरादून में है। Indian Institute of Ecology and Environment New Delhi में स्थित है। इंडियन फॉरेस्ट रेंजर कॉलेज ये भी सब देहरादून में ही स्थित हैं। फिर देहरादून में और भी संस्थान है, भारतीय वन्यजीव संस्थान, भारतीय वन्यजीव अनुसंधान संस्थान, ये भी दोनों संस्थान जो है देहरादून में ही स्थित हैं। सलीम अली पक्षी विज्ञान तथा प्राकृतिक इतिहास केंद्र ये कहाँ पर है? कोयम्बटूर में है। प्राकृतिक इतिहास का राष्ट्रीय संग्रहालय ये कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में। नीरी जो है नागपुर में स्थित है। राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान ये भी नागपुर में है। भारत का सबसे विशाल एक्वेरियम कहाँ पर स्थित है? मुंबई में। और भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर जो है अलीपुर कोलकाता में स्थित है। अब कुछ हम इम्पोर्टेंट वन जीव अभ्यारण्य देख लेते हैं। तो परकल वन जीव अभ्यारण्य कहाँ है? ये वारंगल आंध्र प्रदेश में है। इसमें कौन कौन से जीव मतलब संरक्षित किए जाते हैं मुख्यतः ये भी जानना जरूरी है। बाघ, तेंदुआ, नील गाय और चीतल, इनका यहाँ संरक्षण होता है। पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य इदुक्की नामक स्थान है केरल में, वहाँ पर स्थित है। इसमें हाथी, बाघ, जंगली सुअर और सांबर का संरक्षण होता है। पालामू डाल्टनगंज झारखंड में स्थित है, यहाँ पर बाघ, हाथी, चीता, तेंदुआ इनको संरक्षित किया जाता है। चंद्रप्रभा जो है ये चंदौली जो उत्तर प्रदेश जिले में उत्तर प्रदेश में है। बांध, तेंदुआ, हिरन और भालू यहाँ पर संरक्षित किए जाते हैं। कच्छ जो है ये जंगली गधा के लिए है। कच्छ का रन जो गुजरात में है और इसमें इसके अलावा चिंकारा और जंगली गधा इनका भी संरक्षण होता है। अन्नामलाई ये तमिलनाडु में स्थित है, यहाँ पर सिंह पुच्छ बंदर और जंगली सांड का संरक्षण किया जाता है। मानस वन्यजीव विहार बारपेटा असम में है, यहाँ पर गैंडा, जंगली भैंसा और हाथी इत्यादि का संरक्षण किया जाता है प्रमुख रूप से। भितरकनिका या भितरकनिया ये कड़क कटक उड़ीसा में है, यहाँ पर कछुआ और घड़ियाल का संरक्षण किया जाता है। केला मेरू ये कोलेरू इसको कहते हैं, आंध्र प्रदेश में है और यहाँ पर समुद्री पक्षियों का संरक्षण होता है। रंगनइट्टू मैसूर कर्नाटक में है, ये भी पक्षियों के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है। फिर जलतपारा वन्यजीव अभ्यारण्य पश्चिम बंगाल में है, यहाँ पर सरीसृप, हाथी और गैंडा जो है प्रमुख रूप से संरक्षित किए जाते हैं। नागार्जुन सागर वन्यजीव अभ्यारण्य आंध्र प्रदेश में है। चिल्का सागर जो है ये एक झील भी है, चिल्का सागर झील, चिल्का झील सॉरी, ये उड़ीसा में है। इसमें सारस, बत्तख और गिद्ध का आदि का संरक्षण होता है। फिर बात करते हैं हजारीबाग की, ये झारखंड में है। दाचीग्राम वन्यजीव अभ्यारण्य जम्मू कश्मीर में है। इसके बारे में क्वेश्चन आ चुका है, इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर हंगुल मृग, काला मृग और मारमोर इनका जो है विशेषकर संरक्षण किया जाता है। कान्हा वन्यजीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश में है। वहाँ महावीर वन्यजीव अभ्यारण्य ये गोवा में स्थित है। और सुंदरवन पश्चिम बंगाल में है, ये बाघ और चीतल के संरक्षण के लिए है। शांत घाटी या जो है साइलेंट वैली वन्यजीव अभ्यारण्य ये केरला में है। काबुल लाजमाओ ये मणिपुर में है, इसमें हिरन का संरक्षण किया जाता है। और डम्फा वन्यजीव अभ्यारण्य मिजोरम में है, इसमें गिलहरी और लंगूर का संरक्षण किया जाता है। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने आज पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स को डिस्कस कर लिया है। इस वीडियो को अगर आप एक बार और देख लेंगे तो आपको जो जितने फैक्ट्स हैं लगभग लगभग याद हो जाएंगे। तो जल्दी आगे मिलते हैं इस, इसको सीरीज को बढ़ाते हुए। नमस्कार, धन्यवाद।